Champai Soren BJP में शामिल हो गए हैं, लेकिन उसके बाद एक बड़ा सवाल ये खड़ा हो गया है कि अब Champai Soren का क्या होगा? क्या उनका समय अच्छा शुरू हो गया है या और ज्यादा खराब हो जाएगा? और इस बात का एहसास खुद Champai Soren को होने लगा है कि अब ज्यादा चीजें बिगड़ चुकी हैं। जब वो BJP में शामिल होने के बाद पहली बार कोल्हान पहुंचे तो नजारा पूरी तरह से बदल गया था। चंपई के साथ रहने वाले लोगों ने उनके साथ चलने तक से इनकार कर दिया और इसीलिए ये माना जा रहा है कि चंपई भी इस बात को अंदर ही अंदर समझ रहे हैं कि उन्होंने फैसला गलत ले लिया है। चंपई के खिलाफ कोल्हान में भारी नाराजगी भी दिखाई दे रही है, तो दूसरी तरफ चंपई को इस बार उनकी विधानसभा सीट सरायकेला में ही घेरने की तैयारी कर ली गई है। चंपई के खिलाफ Hemant Soren ने कमान खुद संभाल ली है। इस बीच वो दिल्ली पहुंचे, जहां Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge और लोकसभा में विपक्ष के नेता Rahul Gandhi के साथ उन्होंने बैठक भी की। तो चंपई को रोकने का क्या है Hemant Soren का प्लान, इसी को लेकर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। अब Champai Soren BJP में तो आ गए, लेकिन उनकी मुश्किलें कम नहीं हो रही हैं, बल्कि ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। रांची से जब वो कोल्हान पहुंचे तो उनके रंग बदले हुए थे, हरे की जगह भगवा रंग में दिखाई दे रहे थे। 45 साल तक जेएमएम में रहे चंपई अब BJP में जा चुके हैं और कोल्हान में इसका असर भी दिखाई दिया। चंपई के कोल्हान पहुंचने पर जेएमएम के नेता, कार्यकर्ता और पूरा प्रशासन उनके आगे पीछे घूमता हुआ दिखाई देता था, लेकिन अब वो सब कुछ गायब हो गया है। जिस ताकत का गुमान चंपई को हो गया था वो जेएमएम छोड़ते ही उनके हाथ से निकल गई है, क्योंकि चंपई के जो करीबी थे वो सभी अब Hemant Soren के साथ चले गए हैं। दावा किया जा रहा है कि Champai Soren के लिए इस बार सरायकेला सीट जीतना भी मुश्किल होने वाला है। इसके लिए Hemant Soren ने पूरा प्लान तैयार कर लिया है। अपने गठबंधन सहयोगियों को भी हेमंत ने पूरे भरोसे में ले लिया है। सरायकेला सीट लंबे समय से जेएमएम के पास है। वैसे तो इस सीट पर Champai Soren ही जेएमएम के उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ते रहे हैं, लेकिन इस बार तस्वीर बदली बदली दिखाई देगी। Hemant Soren ने सरायकेला सीट को लेकर अपनी निगरानी में सर्वे का काम भी शुरू करा दिया है और जो शुरुआती रिपोर्ट सामने आ रही है उसमें एक नहीं बल्कि दो नेताओं के नाम सामने आ रहे हैं जो चंपई को सरायकेला सीट पर मात दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ और भी नाम सामने आए हैं और अगर उनमें से किसी एक को जेएमएम अपना उम्मीदवार बनाता है तो चंपई मुसीबत में फंस सकते हैं, ऐसे दावे किए जा रहे हैं। सर्वे के अंतिम रिपोर्ट का Hemant Soren अब इंतजार कर रहे हैं। वैसे उन्होंने अपनी तैयारी तेज पहले से ही कर दी है। ऐसा भी नहीं है कि चंपई को Hemant Soren की रणनीति का एहसास नहीं है। उन्हें पता है कि Hemant Soren को उन्होंने धोखा दिया है तो जेएमएम भी उन्हें आसानी से चुनाव जीतने तो नहीं देगी, बल्कि ऐसा उम्मीदवार सामने लाएगी जो उन्हें बुरी तरह से हरा सके। चंपई की तरफ से पहली कोशिश सहानुभूति का कार्ड खेलने की की गई थी, लेकिन हेमंत की रणनीति के चलते ये कार्ड नहीं चल पाया।
दरअसल चंपई ये तो कह रहे हैं कि उनसे जबरदस्ती इस्तीफा लिया, लेकिन जब उनसे सवाल किया जा रहा है कि जब सीएम पद से इस्तीफा ले लिया गया तो उस समय जेएमएम क्यों नहीं छोड़ी। दरअसल चंपई ये तो कह रहे हैं कि उनसे जबरदस्ती इस्तीफा लिया गया, लेकिन जब उनसे सवाल किया जा रहा है कि जब सीएम पद से इस्तीफा ले लिया गया था तो उसी समय जेएमएम क्यों नहीं छोड़ी, क्यों विधानसभा चुनाव तक का इंतजार किया गया। साथ ही Hemant Soren की सरकार में मंत्री भी बन गए आप दोबारा से, क्योंकि जब इस्तीफा लिया गया उसके बाद उन्हें मंत्री पद दोबारा दिया गया, तब उन्होंने शांति से मंत्री पद भी ले लिया। तो अगर नाराजगी थी तो मंत्री पद ही स्वीकार नहीं करना चाहिए था। हेमंत ने ना तो चंपई से मंत्री पद से इस्तीफा मांगा और ना ही उन्हें जेएमएम से ही निकाला। उल्टा जो भी कदम चंपई ने उठाया, हेमंत ने उसे लेकर चंपई को शुभकामनाएं ही दी हैं, लेकिन ये भी साफ कर दिया है कि चंपई जब चुनाव में सामने आएंगे तो फिर उनके खिलाफ किसी तरह की नरमी नहीं दिखाई जाएगी। चाचा को सम्मान दिया जाएगा, लेकिन मैदान में आएंगे तो मुकाबला किया जाएगा। Hemant Soren ने चंपई के खिलाफ जो प्लान बनाया है उसमें BJP की भी मदद मिलती दिखाई दे रही है। दरअसल BJP के नेता ही नहीं चाहते कि चंपई विधानसभा चुनाव जीते। चर्चा है कि जिस तरह से सीता सोरेन, जो कि Hemant Soren की भाभी हैं, उनको हराने में BJP नेताओं ने जेएमएम की मदद की थी, वैसा ही खेल अब चंपई के साथ होने वाला है और प्लानिंग हो गई है। बल्कि उससे बड़ा खेल भी चंपई के साथ होगा और हो सकता है। सीता सोरेन के मामले में तो BJP ने चुनाव प्रचार में मदद की थी, लेकिन चंपई के खिलाफ तो BJP का बड़ा नेता ही जेएमएम की टिकट पर चुनाव मैदान में उतर सकता है। दरअसल सरायकेला सीट पर BJP की तरफ से दो नेता चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे, जिसमें एक गणेश महाली और दूसरे रमेश हांसदा हैं। दावा किया जा रहा है कि इस बार BJP की तरफ से रमेश हांसदा को चुनाव लड़ने का संकेत दे दिया गया था। हांसदा ने चुनाव प्रचार भी शुरू कर दिया था, तो वहीं दूसरी तरफ गणेश महाली भी दावेदारी कर रहे थे। महाली ने 2014 के विधानसभा चुनाव में Champai Soren को कड़ी टक्कर दी थी। चंपई हजार वोट से ही चुनाव जीत पाए थे, यानी कड़ी टक्कर थी और बहुत कांटे की टक्कर थी। और BJP के सर्वे में सामने आया था कि हांसदा या महाली किसी को भी टिकट दिया जाता है तो वो Champai Soren को हरा सकता है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जेएमएम के शुरुआती सर्वे में भी यही रिपोर्ट सामने आई है। इसके बाद BJP के अंदर भी बेचैनी दिखाई दे रही है, क्योंकि दावा किया जा रहा है कि हांसदा ने पार्टी को साफ-साफ कह दिया है कि वो विधानसभा चुनाव लड़ेंगे और किसी और सीट से नहीं बल्कि सरायकेला सीट से ही लड़ेंगे। इसके बाद हांसदा के जेएमएम में जाने की चर्चाएं भी शुरू हो गई हैं। हांसदा इसलिए जेएमएम में शामिल हो सकते हैं क्योंकि वो पहले जेएमएम में ही थे, यानी कि घर वापसी कर सकते हैं। लेकिन वो भी सरायकेला सीट पर दावेदारी उस वक्त जता रहे थे, जिसे लेकर चंपई के साथ उनका टकराव शुरू हो गया। चंपई के चलते ही उन्हें जेएमएम को छोड़ना पड़ा था और वो BJP में चले गए थे। हांसदा को BJP से चुनाव लड़ने के लिए तैयार थे, लेकिन 30 अगस्त को चंपई BJP में आ गए।
अब हांसदा को लेकर कहा जा रहा है कि वो Hemant Soren से टिकट का भरोसा चाहते हैं, तो Hemant Soren अभी पार्टी के दूसरे नेताओं से बातचीत कर रहे हैं, जिससे हांसदा के आने से किसी तरह की कोई बगावत की उम्मीद नहीं रहे। हांसदा के करीबियों ने भी कहा है कि वो एक या दो दिन में ही जेएमएम में शामिल हो सकते हैं। तो जेएमएम ने चंपई को घेरने का प्लान पूरी तरह से बना लिया है और यह लगभग प्लान तैयार हो चुका है। तो अब सवाल चंपई को लेकर चल रहे हैं। चंपई पर सबसे पहला दबाव तो ये है कि वो कोल्हान रीजन, जहां 2019 में BJP का खाता तक नहीं खुल पाया था, कोल्हान की सभी 14 सीट BJP हार गई थी, वहां BJP का कमल उनको खिलाना है, ये सबसे बड़ा दबाव है। दूसरी तरफ खुद भी सरायकेला सीट पर जीत हासिल करनी है। इसके साथ ही चंपई अपने बेटे बाबूलाल को भी BJP से उम्मीदवार बनवाना चाहते हैं। तो अगर बाबूलाल को भी BJP टिकट दे देती है तो उसे भी जिताने की जिम्मेदारी Champai Soren पर आ जाएगी। इसके अलावा चंपई के करीब आधा दर्जन समर्थकों को भी BJP टिकट दे सकती है और ऐसा होता है तो BJP के अंदर बड़ी बगावत होना तय माना जा रहा है और बगावत ही क्या, सीधा भगदड़ मचने की आशंका बनी हुई है। साफ है कि चंपई के आने से BJP के अंदर जो हालात बनते दिख रहे हैं उसमें BJP की टेंशन बढ़ती दिख रही है। मतलब BJP ने कुछ और सोचकर चंपई को एंट्री दी थी, लेकिन यहां तो खेल कुछ और होता नजर आ रहा है। चंपई के लिए भी अगर बात करें तो चंपई के लिए ही जीतना मुश्किल दिखाई दे रहा है। ऐसे में वो BJP की मदद कर पाएंगे, इस पर भी सवाल खड़े हो गए हैं। यानी चंपई BJP पर अब बोझ बनते दिख रहे हैं और इस वजह से और इसीलिए BJP बहुत टेंशन में दिखाई दे रही है, क्योंकि जो नए आए हैं वो बोझ बन रहे हैं और जो पुराने थे वो नए लोगों के आने की वजह से बिफरते नजर आ रहे हैं। ऐसे में BJP समझ नहीं पा रही है कि किसको मनाए और किसे छोड़े। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए dblive और मुझे जरूर बताइए कि आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी। नमस्कार।